जैसा कि आप देख पा रहा है 103 को multiple करना 113 से तो पहला रूल ये कहता है कि आपको last के दोनों digit को आपस में multiple करना है तो 03 को 13 से multiple करते है तो 39 आता है दूसरा रूल ये कहता है कि इन दोनों को आपस में जोड़ना है मतलब last के दोनों digit को आपस में जोड़ना है तो 03 को 13 से जोड example लेते हैं और समझते हैं तो यहाँ पर हमारे पास example है 108 116 इनको आपस में multiple करना है मैंने कहा पहला रूलिए कहता है कि last के दोनों digit को multiple करना है तो दोस्तों यहाँ पर 08 है अगर यहाँ पर 18 होता तो भी हम last के दोनों digit से multiple करते है बात आ रही है और आपको समझ में ठीक है तो 128 आ जाता है अब इसके बाद दूसरा रूल यह कहता है कि इन दोनों को आपस में जोड लो तो 08 प्लस 16 को 24 हो जाता है तीसरा रूल यह कहता है कि एक का स्वायर कर दो तो 124 और 128 आ जाता है अब आपको प्लस्ट के दो डिजिट ही लिखने हैं तो यहाँ पर आप 28 लिखे और इसके बाद एक कैरी में चला जाएगा और एक यहाँ पर Add हो जाएगा तो यहाँ पर Add करता है तो किता आता है पचीश आता है तो 25 लिखलो और एक आगे यहां पर 204 और 216 को आपस में multiple करना है यह भी बहुत यह आसान है 04 को 16 से multiple कर लो पहला रूल तो हमारा यही कहता है ठीक है तो फिर आप यहां पर 64 को कर सकते हो इसके बाद हमारा दूसरा रूल यह कहता है कि यहां पर इन दोनों को add करना है तो 04 16 को add कर लो क्योंकि मैंने कहा लास्ट दोनों digit को add करना है और इसके बाद multiple करना है दो से और जैसे आप दो से multiple करते हैं तो यहां पर 20 इंटू टू पर 40 आजाता है तो यहां पर 40 टाइप कर सकते हैं फिकर तो यह बहुत यह आसान है और टीशर रूल यह कहता है कि जो पहला digit होता है उन्होंका square कर दो त square 4 हो जाता है तो यहां पर 4 फिर 40 और इसके बाद 64 आप टाइप कर सकते हैं आपका answer आ गया पहले आप चौसर लिख दो इसके बाद 40 लिख दो फिर 4 लिख दो एक ही बात है यह आपका answer आ गया तो दोस्तों है ना बहुत यह आसान दोस्तों यह तो केवल एक ट्रेलर था प आपके comment बताएगा कि आप नेक्स्ट वीडियो चाहते भी है या नहीं चाहते है तो फिलाल की वीडियो में इतना ही मिलता हम आपसे इस तरह के इंट्रस्टिंग वीडियो लेकर अगले वीडियो में तब तक के लिए कहूंगा बाबाए एंड ट्रेक के अगर